सबसे पहले सभी विद्यार्थियों और सभी साथियों को जय श्री राम। देखिए, बहुत ही शानदार खबर निकल करके आ रही है। खबर क्या है? खबर यह है कि जैसे ट्वेल्थ क्लास का जो एग्ज़ाम था उन्हें रद्द किया गया और एग्ज़ाम को रद्द करने के बाद अब विद्यार्थियों के दिमाग में कहीं ना कहीं ये बात आ रही है कि उनका जो रिजल्ट है वो कैसे तैयार होगा। बहुत अच्छी बात है, रिजल्ट कैसे तैयार होगा। तो जिस प्रकार से टेंथ का रिजल्ट तैयार हुआ है तो क्या उसी प्रकार से ट्वेल्थ का रिजल्ट तैयार होगा, या कोई चीज़ फिक्स हो चुकी है कि रिजल्ट ऐसे बनाना है या रिजल्ट ऐसे तैयार होगा। तो इस चीज़ पर हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर क्या है, कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि जो टेंथ का रिजल्ट तैयार किया गया है, अगर वैसे ही ट्वेल्थ का रिजल्ट तैयार हुआ तो उससे बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, राइट। क्या है पूरी खबर जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और अपने सभी मित्रों को शेयर करें, ताकि आपको इस चैनल पर बहुत ही शानदार शिक्षा, शिक्षा से संबंधित जानकारियां और शिक्षा प्राप्त करने के बाद नौकरियां और जॉब से संबंधित जानकारियां भी यहां पर मिलती रहे। चलिए समय का ध्यान रखते आज के इस विषय को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर एक खबर क्या है, जरा ध्यान से समझें। देखिए, बारहवीं की बोर्ड के रिजल्ट पर मंथन है। जो ट्वेल्थ क्लास का जो बोर्ड का परीक्षाएं जो रद्द की गई थी बोर्ड की, उनका जो रिजल्ट है उस पर अब मंथन होने वाला है। सीबीएसई ने दसवीं के रिजल्ट पैटर्न एक्सपर्ट ने बताई खामियां। यानी यहाँ एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि जो सीबीएसई ने दसवीं का रिजल्ट तैयार किया है उसमें कुछ खामियां हैं, उस प्रकार से ट्वेल्थ का नहीं होना चाहिए, ऐसा उनका मानना है। यानी टेंथ का हो गया ठीक है, लेकिन ट्वेल्थ का नहीं होना चाहिए, ऐसा मानना है किसका, एजुकेशन से जुड़े हुए एक्सपर्ट्स का। देखिए इसमें यह भी यहां पर कहा गया है बारहवीं में इसे लागू किया जाना ठीक नहीं, यानी उन्होंने अपना सुझाव दिया है कि बारहवीं में इसे लागू किया जाना ठीक नहीं है, जैसा कि सीबीएसई ने टेंथ के विद्यार्थियों के साथ किया है। इस प्रकार से ट्वेल्थ के विद्यार्थियों के वही रिजल्ट उसी तरीके से उसी पद्धति से बनाना उचित नहीं है, ऐसा मानना है। ठीक है, नई दिल्ली से खबर है, दो घंटे पहले की न्यूज़ है जो कि मैं आपको बता रहा हूं। अब जरा यहां पर इस पूरी खबर को देखते हैं, समझते हैं कि आखिर क्या है। सीबीएसई की बारहवीं की जो परीक्षा रद्द होने के बाद उसके रिजल्ट के पैटर्न में चर्चा तेज हो गई है। बहुत बढ़िया बात है, यानी जो उसका जैसे ही रद्द हुई एग्जाम तो रिजल्ट के पैटर्न पर चर्चा तेज है, क्या होना है कैसे होना है। अब यहाँ पर जो एजुकेशन एक्सपर्ट हैं वो दसवीं का जो रिजल्ट इन्होंने परिणाम तैयार के लिए जो पद्धति अपनाई है उसमें खामियां गिनाना शुरू कर दिया है कि इसमें ये कमी है, ये कमी है, ऐसे नहीं होना चाहिए, इससे ये खतरा हो सकता है। अब उनका मानना क्या है जरा यहाँ पर वो भी देख लेते हैं। उनका कहना है कि बारहवीं के रिजल्ट में इस पैटर्न को लागू किया जाना ठीक नहीं है, यानी लागू नहीं करना चाहिए।
इससे हायर स्टडी के लिए प्लान बना रहे स्टूडेंट्स को काफ़ी नुकसान हो सकता है। उन्होंने यहाँ पर ये तर्क दिया है कि जो विद्यार्थी ट्वेल्थ के बाद क्या करते हैं, अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम की कोई तैयारी कर रहा है या हायर एजुकेशन में कोई प्रवेश कर रहा है, तो ऐसे विद्यार्थियों को प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। क्या प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है वो यहाँ पर अभी ऐसा कोई क्लियर नहीं किया है, लेकिन उन्होंने यहाँ पर एक बताया है, यहाँ पर एक सुझाव दिया है कि जो हायर स्टडी की तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थी उनके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। तो यहाँ पर जो सीबीएसई बोर्ड है, बारहवीं की रिजल्ट पर ये चर्चाएँ चल रही हैं। अभी क्लियर और कंफर्म कुछ भी नहीं है कि रिजल्ट आखिर कैसे तैयार होगा, इसका बिल्कुल कह सकते हैं कि इसी प्रकार से होगा, अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश बोर्ड की, जो कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स मध्य प्रदेश बोर्ड से हैं, और तो उनके दिमाग में भी ये बात जाएगी कि जैसा सीबीएसई करता है वैसा ही मध्य प्रदेश बोर्ड करता है, ऐसा उन्होंने उनके दिमाग में बात है। और कहीं तक देखा जाए तो ये बात ठीक भी है, क्योंकि जैसे टेंथ क्लास की जो बात की जाए तो सीबीएसई ने पहले किया, वही मध्य प्रदेश बोर्ड ने किया, बहुत अच्छी बात है। फिर उसके बाद ट्वेल्थ में जो सीबीएसई ने किया वही मध्य प्रदेश बोर्ड ने किया, ठीक है। अब रिजल्ट पर क्या जो सीबीएसई करेगा वही मध्य प्रदेश बोर्ड करेगा, यहाँ पर ये जानने वाली बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। हालाँकि मैं आपको अपने अनुभव के आधार पर बता दूँ कि जो मध्य प्रदेश बोर्ड है वो रिजल्ट कैसे बनाएगा, तो उसका एक आकलन ये है कि उसने पेरेंट्स से, स्टूडेंट से, टीचर से, प्रिंसिपल से, सभी से क्या है सुझाव मांगे हैं। क्या मांगे हैं कि सुझाव कि रिजल्ट कैसे तैयार होना चाहिए, राइट। तो इस प्रकार से रिजल्ट तैयार होना चाहिए। जो जो सुझाव जाएँगे उसके बाद एक कमेटी गठित की जाएगी, कमेटी गठित करने के बाद एक निर्णय लिया जाएगा कि इस आधार पर रिजल्ट तैयार होना चाहिए मध्य प्रदेश में, और फिर उसके आधार पर वो रिजल्ट तैयार होगा, राइट। तो अभी मध्य प्रदेश सरकार का प्लान है वो ये है, और आगे चल के क्या होता है इस बारे में अपन कुछ कह नहीं सकते हैं अभी, क्योंकि सीबीएसई का जो सिस्टम आया हो सकता है मध्य प्रदेश में वही आए, या मध्य प्रदेश सरकार इस चीज़ को मान्य करे कि जो हमारे सुझाव जाएँ उनमें से जो अच्छा सुझाव हो उसे वो मान करके मीटिंग में एक निर्णय लिया जाए और उस आधार पर आप लोगों के लिए रिजल्ट तैयार किया जाए। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग थीम यहाँ पर बन चुकी है कि जितने भी विद्यार्थी हैं सबके दिमाग में पहले वो बात अटकी हुई थी कि भाई क्या होगा, पेपर होंगे नहीं होंगे, कब होंगे, कैसे होंगे, क्या ऑनलाइन होंगे ऑफलाइन होंगे, लेकिन अब वो चीज़ बिल्कुल दिमाग से निकल चुकी है क्योंकि वो प्रॉब्लम सॉल्व। लेकिन एक नई प्रॉब्लम ने जन्म ले लिया है यहीं पर कि भाई अब रिजल्ट का क्या होगा, रिजल्ट कैसे तैयार होगा, किस आधार पर होगा। हाँ, एक चीज़ मैं और बता दूं, यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जो प्राइवेट से उन्होंने टेंथ किया है। जैसे कि बात ये भी चल रही है मध्य प्रदेश बोर्ड में कि नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ तीनों की जो मार्कशीट के नंबर है और ट्वेल्थ की जो त्रैमासिक छमाही के जो एग्ज़ाम है, प्री बोर्ड जो भी है, इन सबको मिलाकर के रिजल्ट तैयार होगा। तो हमारे पास कुछ कमेंट्स आ रहे हैं जो सब्सक्राइबर्स के, वो पूछ रहे हैं कि सर किसी ने टेंथ मान के चलिए प्राइवेट से किया है या किसी का प्राइवेट फॉर्म भरा हुआ है या ट्वेल्थ जो प्राइवेट फॉर्म भरा हुआ है तो उनका क्या होगा, उनके रिजल्ट कैसे तैयार होंगे, उनके लिए क्या है। तो प्राइवेट के बारे में कोई ऐसी विशेष जानकारी अभी तक हमें नहीं मिली है, तो मैंने उनको कमेंट्स में ये बता भी दिया है कि जैसे ही जानकारी मिलेगी तो प्राइवेट वाले स्टूडेंट्स के लिए मैं जानकारी दे दूंगा कि उनके रिजल्ट कैसे होंगे। लेकिन अभी उस पर मैं कुछ बोल नहीं सकता हूं, क्योंकि जो मुझे खुद नहीं जानकारी है मैं उसे नहीं बोल सकता हूं, क्योंकि जो जानकारी मिल रही है, जो देख रहे हैं, उसी चीज़ के ऊपर अपन चर्चा कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जानकारी मिलेगी तो उनको भी ये बता दिया जाएगा, आप लोग बिल्कुल चिंता न करें, ठीक है। तो ट्वेल्थ क्लास के जितने भी विद्यार्थी हैं, मध्य प्रदेश बोर्ड के हों या सीबीएसई से हों, बहुत जल्द एक दो दिन में ही यह डिसीजन होने वाला है। जैसे ही डिसीजन होकर के आएगा कि रिजल्ट इस आधार पर तैयार होगा, तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि आपका रिजल्ट इस पैटर्न पर तैयार होगा। अब आप देख लीजिए आपकी कितनी परसेंटेज, कितने नंबर आ सकते हैं और रिजल्ट कब तक आ जाएगा ये भी जानकारी मिल जाएगी, तो मैं आपको बता दूंगा रिजल्ट कब तक आएगा और रिजल्ट आपको कैसे देखना है ये भी मैं आपको जानकारी दे दूंगा कि आप अपने रिजल्ट को कैसे देख पाएंगे। तो इस चैनल पर आपको पूरी जानकारियां मिलेंगी, बस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और सभी मित्रों को शेयर कर दो। इसी के साथ मैं B.M.Sharma अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत।